The story of two doctors आज का हमारा स्टोरी है और ये है हमारा पार्ट टू। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके उस वीडियो को पहले देख ले ताकि आप स्टोरी को अच्छे से समझ पाए। साथ ही मैं उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। तो इससे पहले हम लोगों ने देखा कि दो सिस्टर हैं जिनमें से एक डॉक्टर हैं जो अपने नाइट ड्यूटी से वापस आई हैं, लेकिन वापस उन्हें एक इमरजेंसी operation के लिए वापस बुला लिया जाता है। इनसे उनकी जो सिस्टर है वो उसे कहती है कि आपको अपना भी ख्याल रखना चाहिए। तब उनकी जो डॉक्टर सिस्टर है वो कहती है कि तुम्हें क्या anaesthesia के बारे में याद नहीं है? तो उनकी सिस्टर को याद आ जाता है कि उनकी सिस्टर ने एक बार उन्हें ये स्टोरी सुनाई थी और जो स्टोरी आज वो हमें सुना रही है। तो जिसमें दो डॉक्टर हैं इंग्लैंड के जिन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट किया है और पहले ऑपरेशंस करने के लिए क्लोरोफॉर्म का यूज़ किया जाता था, लोगों को बेहोश कर दिया जाता था, लेकिन अब उसके जगह पे anaesthesia लगाया जाता है। जिस जगह पे operation करना होता है वहीं पे इंजेक्शन देते हैं ताकि वो जगह फील ना कर पाए, कुछ भी दर्द को महसूस ना कर पाए और इंसान बिना आँखों से देख के अपने operation को देख सकता है कि किस तरह से operation perform हो रहा है बिना दर्द सहे। तो इसी के पीछे सारी स्टोरी है और किस तरह से एक्सपेरिमेंट करने के लिए उन्हें कोई नहीं मिलता। अब आगे देखते हैं क्या होता है। Now the doctor's son had six finger on his left hand. One day he suggested to his father, Father, I know you medic- your medicine is very good. You inject it to my sixth finger and operate to remove the finger. Anyway, I wanted to get rid of the finger. तो यहाँ पे दो डॉक्टर हैं, एक सन है, एक फादर है। तो जो बेटा है उसका, उसके हाथों में सिक्स फिंगर है, लेफ्ट हैंड के हाथ में सिक्स फिंगर है। वो कहता है कि फादर आप मेरा जो छठा उंगली है उसमें इंजेक्ट कर दिए उस दवाई को, anaesthesia को, और उसे ऑपरेट करके उस फिंगर को मेरे हाथ से अलग कर दीजिए। और क्योंकि ये जो फिंगर है मुझे ऐसे भी पसंद नहीं है, मैं इससे पीछा छुड़ाना चाहता हूँ। Anyway anyway I wanted to get rid of that finger. Let us perform this operation in front of other doctors. No man can stand the pain of surgery without anaesthesia. और ये जो operation होगा ये सारे डॉक्टर्स के सामने किया जाए और दिखाया जाए कि, कि बिना anaesthesia लगाए कोई भी इंसान इस तरह से operation नहीं करवा सकता, कोई भी इतना दर्द नहीं सह सकता। When they look at my face they will come to know that your medicine had made the area numb and I am not experiencing any pain. और जब वो लोग मुझे देखेंगे मेरा operation होते हुए और वो जब मुझे ऑब्जर्व करेंगे, मेरे फेस को देखेंगे, तो उन्हें पता चल जाएगा कि मुझे दर्द नहीं हो रहा है। अगर मैंने anaesthesia नहीं लगाया होता तो मुझे बहुत ज़्यादा दर्द होता।
The suggestion was very good. The father conveyed a message to the members of the Academy of Medical Science who were the final authority for allowing this medicine to used in public. तो ये जो सजेशन था सन का, फादर को बहुत अच्छा लगा। फादर इसे मान गया। उन्होंने क्या किया, सारे members academy of medical science के मेंबर्स को बुलाया और साथ ही इनके अलावा आ, वही मेंबर्स हैं, अगर वो अथॉरिटी साइन नहीं करते या अलाउ नहीं करते तो ये medicine पब्लिक में यूज नहीं हो पाएगी। The day of the operation came and several scientists, doctors and other public figures assembled to watch the effect of this miracle injection. और जिस दिन ये operation रखा गया उस दिन बहुत सारे साइंटिस्ट, बहुत सारे डॉक्टर और कुछ पॉलिटिकल लीडर्स भी आए हुए थे। सारे एक जगह जमा हुए, असेंबल मीन यहाँ पे जमा होना, और वो देखना चाहते थे कि किस तरह से ये जो मिरेकल है, ये जादुई इंजेक्शन जो है अपना काम करेगा। The father exhibit his son's sixth finger and inject the medicine. He said, now I will start the operation, you can observe the patient's face. उसके बाद जो फादर है वो उनकी छठी उंगली को, उन अपने बेटे के छठी उंगली को सबको दिखाता है। दिखाने के बाद एग्जिबिट मतलब दिखाना, म्यूजियम में जिस तरह से दिखाया जाता है चीज़ों को, दिखाने के बाद उसमें इंजेक्शन इंजेक्ट करता है और कहता है कि अब मैं operation करने वाला हूँ और आप सब इसके फेस को, मीन्स यहाँ पे पेशेंट उनके सन को कहा गया है, इसके फेस को देखें और ऑब्जर्व करें कि इन्हें दर्द होता है या नहीं होता है। There was a smile on the young man's face. Operation was perform and was success. और जितनी देर तक operation चलता रहा यंग मैन के फेस पे स्माइल ही स्माइल थी और बिल्कुल भी वो घबराया नहीं या उसे कुछ भी दर्द नहीं हुआ और operation सक्सेस हो गया। Throughout the smile remained on the son's face. Everybody was amazed by what they saw the congratulated the senior doctor for his work. उसके बाद जो सारे लोग आए थे, साइंटिस्ट, डॉक्टर, पॉलिटिकल लीडर्स, सारे लोग वहाँ उनके फेस को देख करके, उसके उसे मुस्कुराते हुए देख करके अमेज्ड हो गए और उन्होंने उन्हें कॉन्ग्रेचुलेट किया सीनियर डॉक्टर को उनके काम के लिए। After they left, the young doctor was dressing his wound. His father had tears in his eyes. He embraced his son and started sobbing uncontrollably. उसके बाद जब operation ख़त्म हो गया तो जो यंग डॉक्टर था वो अपने वुंड्स को, घाव को ड्रेसिंग कर रहा था, उनको बांध रहा था। इतने में उनके फादर रोना शुरू कर देते हैं, उनके आंखों में आंसू आ जाता है और वो अपने बेटे को गले लगा लेते हैं और बहुत ही बुरी तरीके से रोना शुरू कर देते हैं, चुप ही नहीं होते। Sorry my son, I knew what pain you were undergoing during the operation, you never showed it to the public. और वो अपने बेटे से कहते हैं मुझे माफ़ कर देना, मैं जानता हूँ तुम्हें कितना ज़्यादा दर्द सहना पड़ा मेरी वजह से और तुमने पब्लिक में किसी को दिखाया भी नहीं या बताया भी नहीं कि तुम्हें कितना दर्द हो रहा है।
The injection had to prepared by adding four chemicals, but in hurry and tension before the operation the father had forgotten to add the fourth. तो ये जो इंजेक्शन था anaesthesia का, इसमें चार अलग अलग केमिकल को मिला के बनाया जाता है। तो इनके फादर इतना जो जल्दी में थे और टेंशन में थे, ये चौथे केमिकल को मिलाना भूल गए थे। Because of that the injection was not all effective. इस वजह से क्या हुआ, इंजेक्शन पूरी तरीके से काम नहीं कर रहा था। There was uncontrollable pain during the operation. इस वजह से जो operation हो रहा था उसके बेटे को बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था और उसे वो सहा जा रहा था। However the son realize there was something his father had forgotten. और उसके बेटे को समझ में आ गया था कि उनके फादर से कुछ गलती हो गई है। If if he see his pain his father experiment would fail. अगर वो अपना दर्द दिखा देता, अपने फेस पे, फेस पे एक्सपीरियंस या उस तरह से शो कर देता कि उसके दर्द हो रहा है उसे, तो उसका जो एक्सपेरिमेंट है वो फेल हो जाता। He knew how hard his father had worked to develop this medicine. He himself was aware that it was effective. और वो जानता था कि उसके फादर ने कितनी ज़्यादा मेहनत की थी इसके पीछे, इस medicine को बनाने के लिए। अगर वो इस समय फेल हो जाता या उसे दिखा देता कि उसे दर्द हो रहा है, तो वो लोग कभी भी सक्सेस नहीं हो पाते। इस वजह से उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया, सारा दर्द सह लिया। It was unfortunate that something was not making it work now. और ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण होता कि जो काम उन लोगों ने किया, जितने medicine उन लोगों ने बनाया, केमिकल बनाया, वो अब काम नहीं कर रहा है, तो इनके लिए बहुत ज़्यादा बेकार हो जाता। In the middle of the operation the father to realize the fourth chemical was missing and the medicine was not working. Operation के बीच में फादर को रियलाइज़ हुआ कि इनका जो इंजेक्शन था उसमें फोर्थ केमिकल उन्होंने मिलाया ही नहीं और इस वजह से पूरा जो इंजेक्शन है वो काम नहीं कर रहा है। But he was unable to tell this in public. लेकिन वो पब्लिक के सामने नहीं बोल पा रहे थे। पब्लिक के सामने यहाँ से बहुत सारे साइंटिस्ट थे, डॉक्टर्स थे, कुछ पॉलिटिकल लीडर्स भी आए हुए थे, उनके सामने वो कुछ नहीं बोल पाए। He knew what agony his son was undergoing in spite of smile on his face. वो जानते थे कि उनके चेहरे पे, उनके बेटे के चेहरे पे इतना स्माइल है, लेकिन अंदर से उसे कितना ज़्यादा दर्द सहना पड़ रहा है। अगोनी मीन्स यहाँ पे इतना ज़्यादा दर्द जो सहा ना जा सके। That was why when everyone left he broke down crying. इस वजह से जब सारे लोग चले गए तो सीनियर डॉक्टर बहुत ज़्यादा रोना शुरू कर दिया।
The son consoled his father. सन ने उसे, उसके बेटे ने उसे ढाढ़स बधाया और कहा कि कोई बात नहीं, हो जाता है ऐसा। Father don't worry, for the welfare of others I control my own pain. और उसके बेटे ने कहा आप घबराइए मत, मैंने दूसरों के अच्छे के लिए इसके दर्द को भी सह लिया। I don't know how true this story is, but in my sisters and her colleagues dedication to their work I thought I saw a glimpse of the sacrifice people in the medical profession make. तो मुझे नहीं पता कि ये स्टोरी सच कितनी है कितनी झूठ है, लेकिन मैं अपनी सिस्टर और उसके कलीग्स को, कलीग्स मीन्स यहाँ पे जो साथ में काम करते हैं, उनके डेडिकेशन को देखती हूँ, उनके काम को देखती हूँ, तो मुझे लगता है कि मैं उस दर्द को देख सकती हूँ जो दर्द उसे anaesthesia ना लगाने पे हुआ होगा। वो भी इसी तरह से सारा दर्द सह लिया। और हमारे, मेरी सिस्टर जो है, उनके जो कलीग्स हैं, जो उनके वर्कमेट हैं, वो लोग भी इसी तरह से रोज़ दर्द सहते हैं और अपना काम करते जाते हैं लोगों की अच्छाई के लिए। तो ये जो प्रोफेशन है मेडिकल प्रोफेशन, इसमें सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। तो आज का स्टोरी यहाँ पे एंड हुआ। Thank you so much.
Thanks for watching this video. Don't forget to subscribe our channel. If you like this video, please share with your family and friends. Also comment below your suggestion for betterment. Thank you so much for your support.